राम राम प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है भाई अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर। आज हम बात करेंगे भाई HSSC CET भर्तियों को लेकर भाई, जो आप लोगों के लिए ग्रुप सी और डी के अंदर आप लोगों की जो कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट लिया जाता है भाई CET, जो HSSC के द्वारा फार्म आप लोगों के लिए निकालने का काम किया जाता है। अब की बार एनटीए के माध्यम से इन परीक्षाओं को लेने का काम भी किया गया था भाई। इस परीक्षा के अंदर बहुत सारे बदलाव किए जाएंगे भाई। क्या क्या बदलाव किए जाएंगे उन बदलावों के बारे में आप लोगों को पूरी डिस्कस से बताएंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखना दोस्तों, क्योंकि एक एक बात आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। जो CET होगी भाई आप लोगों के लिए ग्रुप सी और डी की होगी। 2023 के अंदर आप लोगों के लिए कोई फार्म नहीं निकाली गई भाई। 2024 के अंदर आप लोगों के लिए फार्म निकालने का काम है वो किया जाएगा, क्योंकि भाई 2024 के अंदर आप लोगों के आप आ, हरियाणा के अंदर भाई एमपी और एमएलए के इलेक्शन है, इन चीज़ों को देखते हुए एडवर्टाइजमेंट निकालने का काम किया जाएगा। और भाई जो ग्रुप डी होगी उस ग्रुप डी की परीक्षा के अंदर कोई बदलाव नहीं किया जाएगा, एक ही परीक्षा होगी और उस परीक्षा के अंदर आप लोगों को 5 अंक देने का काम है वो भी किया जाएगा, यानी कि टोटल 100 नंबर के अंदर से मेरिट बनाकर आप लोगों को लगाने का काम किया जाएगा भाई। जो परीक्षा होगी वो 95 नंबर की होगी और 5 नंबर आप लोगों को सोशो इकोनॉमिक्स के दिए जाएंगे, ताकि आप लोगों को जिसके परिवार में फैमिली की इनकम 1,80,000 से नीचे है, जो अब की बार क्राइटेरिया है या तो उसको चेंज कर सकते हैं या यही क्राइटेरिया रहेगा। इसके अलावा जो ग्रुप सी की भर्ती होंगी भाई आप लोगों के लिए, उन ग्रुप सी की भर्तियों के अंदर बदलाव किया जाएगा। और ये बदलाव भाई हरियाणा पुलिस की जब तक फाइनल वैकेंसी नहीं आएंगी उस वैकेंसी से पहले बदलाव नहीं किया जाएगा। जैसे ही उन परीक्षाओं को या हरियाणा पुलिस की जो परीक्षाएं होंगी उस परीक्षा के बाद भाई ग्रुप सी के अंदर बदलाव किया जाएगा। और जो बदलाव होगा भाई, पहले तो आप लोगों के जो सामाजिक आर्थिक अंक है 5 अंक भाई, उनको काटने का काम किया जाएगा, यानी कि आप लोगों को ग्रुप सी परीक्षा के अंदर 5 अंक नहीं दिए जाएंगे, इनको जड़ से खत्म किया जाएगा भाई जो ग्रुप सी की आप लोगों की परीक्षा होगी भाई। इसके बाद जो बदलाव होगा भाई वो बदलाव यहाँ पर सबसे बड़ा होगा भाई, CET एग्जाम को क्वालिफाई किया जा सकता है। और ये बातें HSSC चेयरमैन साहब के द्वारा बोली गई हैं कि भाई हो सकता है कि CET एग्जाम को क्वालिफाई किया जाए, और ये जो बदलाव होगा वो हरियाणा सरकार के द्वारा किया जाएगा, ना कि HSSC के द्वारा भाई। जो बदलाव किए जाते हैं वो सिर्फ और सिर्फ जो बदलाव होते हैं भाई हरियाणा सरकार के द्वारा किए जाते हैं। इन्हीं का काम होता है पॉलिसी बनाना और उस पॉलिसी को लागू करना भाई। अगर CET एग्जाम क्वालिफाई नहीं हुआ तो आप लोगों के लिए 15 से 20 गुना करने का काम है वो किया जा सकता है। और ये सभी बदलाव भाई हरियाणा सरकार के द्वारा या हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर साहब की जो अध्यक्षता होगी उस अध्यक्षता के अंदर इन चीज़ों को चेंज करने का काम किया जा सकता है।
और आप लोगों के लिए वैकेंसियां भी आएंगी भाई, सी की भी आएंगी और डी की भी आएंगी, क्योंकि इलेक्शन है और इलेक्शन से पहले सरकार चाहेगी कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा भर्तियां देकर और वोट लिए जाएं, वोट बैंक को बढ़ाया जाए। इन चीज़ों को देखते हुए भाई हरियाणा के अंदर वैकेंसी आने वाली हैं और अपनी तैयारी के अंदर लग जाएं। जिन बच्चों का भी एग्जाम अच्छे नहीं हुए उनके लिए एक बार फिर से मौका होगा। उन सभी कैंडिडेटों साथियों से रिक्वेस्ट है कि भाई आप लोगों के लिए फरवरी और मार्च महीने के अंदर आप लोगों के लिए नए CET के फॉर्म निकालने का काम है वो किया जाएगा। और आप लोगों की जो परीक्षाएं होंगी भाई जून जुलाई या अगस्त महीने के अंदर करवाई जाएंगी भाई, क्योंकि अक्टूबर महीने के अंदर, सितंबर और अक्टूबर महीने के अंदर हरियाणा सरकार के द्वारा भाई एमएलए का इलेक्शन करवाया जाना है और इस एमएलए के इलेक्शन से पहले आप लोगों के लिए वैकेंसियां निकालने का काम किया जाएगा भाई। ऐसी सभी तमाम अपडेट और न्यूज के लिए भाई आप हमारे साथ जुड़ें अपने टेलीग्राम चैनल और यूट्यूब चैनल के माध्यम से। दोस्तों अपने साथियों को भी जोड़ें ताकि उनको भी पता चल सके कि भाई हरियाणा के अंदर कौन सी वैकेंसी आने वाली है और कौन सी वैकेंसियों के एडमिट कार्ड आने वाले हैं या कौन सी वैकेंसियों की परीक्षा होने वाली है। इन सब का लिंक वो अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर पोस्ट किया जाता है दोस्तों, उस चीज़ को जरूर ज्वाइन करना भाई। Thank you दोस्तों।